हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, हम लोगों ने चैप्टर नंबर थ्री को स्टार्ट किया है, जिसमें आप लोगों को याद होगा कि लेक्चर नंबर वन जो है वो हमारा ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। और ये कौन सा है? ये है लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम लोग जो आगे वाले टॉपिक्स हैं उनको यहाँ पर कवर करने वाले हैं। आप लोगों को याद होगा फर्स्ट लेक्चर में हमने humidity के बारे में पूरा डिटेल में हमने देखा था कि humidity क्या होता है और इसके अलावा इवोपरेशन क्या होता है और कितने टाइप्स के humidity होते हैं, ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, ठीक है। यानी ये जो स्टार्टिंग के सारे पॉइंट्स है ना, ये हम लोग देख चुके हैं स्टूडेंट, और उसके बाद फिर हमें आगे चलना है, ये सब कुछ हमने पढ़ लिया था। एंड ये था हमारा रिलेटिव humidity, ये भी हमने देखा था, राइट, है ना। और अब यहाँ पर हम किसकी बात करने वाले हैं, जो हमारा अगला टॉपिक है हम उसकी बात करने वाले हैं, जो क्या है प्यारे दोस्तों। तो देखो यहाँ पे मेनली तो हमें क्लाउड्स के बारे में पढ़ना है, लेकिन उससे भी पहले ना हम लोग कंडेंसेशन के बारे में जानेंगे, क्योंकि देखो जब ये कंडेंसेशन होता है ना, उसी के फलस्वरूप क्या होता है कि बरसात हमें देखने के लिए मिलती है। और बरसात कैसे होती है? बादलों में से होती है। यानी अगर आपको बादलों को समझना है, क्लाउड समझना है, देन आपको ये कंडेंसेशन जो है ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है स्टूडेंट। तो देखो इसके लिए हम लोग सबसे पहले जानते हो क्या करेंगे, एक एक्टिविटी करेंगे। ओके, एक्टिविटी कौन सी करेंगे? वैसे तो आपके टेक्स्ट बुक में दो एक्टिविटीज दी गई हैं, बट मैं आपको यहाँ पे रियल में सच्ची में एक एक्टिविटी करके दिखाने वाली हूँ कि बर्फ वाला, ठीक है। तो बचपन में आप लोगों ने बहुत किया होगा और मैंने भी किया है, राइट। होता क्या है, अगर हम क्या करेंगे, एक ग्लास के अंदर बर्फ के टुकड़े डाल दे या फिर कोई ठंडा पानी डाल दे, तो क्या होगा, थोड़ी देर ना आप उसको ऑब्जर्व करना। जैसे कि मेरे पास देखो, मेरे पास ये ग्लास है, मैंने इतना बड़ा सा ग्लास ले लिया, देखो इसके अंदर कुछ नहीं है, है ना। आप सोचो कुछ है, कुछ नहीं है। अब इसके अंदर ना मैं आइस के जो क्यूब्स है वो मैं डालूंगी। देखो मेरे पास ये बर्फ के टुकड़े हैं, देखो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, ठीक है, आप देखते रहना। और फिर देखना इसके चारों तरफ ना कुछ तो इकट्ठा हो जाएगा। मैं पहले डाल दूं बर्फ के टुकड़े और थोड़ा डाल देती हूँ, आप देखिएगा। लो मैं एक एक आइस क्यूब निकाल करके ना इसके अंदर पहले डाल देती हूँ। देखिए मैंने ये डाल दिया, जैसे ये बच्चे डाल रहे हैं वैसे मैंने इसके अंदर ये डाल दिया है बर्फ के टुकड़े, ठीक है। और ये लीजिए मैंने ये पूरा डाल दिया, ठीक। अब देखना थोड़ी देर में क्या होगा। ओके देखो मैंने इसको पकड़ा हुआ है, अब देखते रहना क्या होगा। चलो इसको मैं अभी रख देती हूँ, अभी थोड़ी देर में इसके आजू बाजू ना कुछ आपको इकट्ठा हुआ दिखाई देगा। अभी मैं इसको ऐसे रख देती हूँ। देखो स्टूडेंट्स होगा क्या, मैं अगर आपको बताऊं, देखो ये बच्चे भी वही काम कर रहे हैं, इसके अंदर ग्लास के अंदर आइस क्यूब्स डाल रहे हैं, ठीक है। और ऐसे डालने से होगा क्या, ऐसा कुछ होगा, यानी जो आपका ग्लास है ना उसके चारों तरफ जानते हो आपको पानी की कुछ कुछ बूंदें दिखाई देंगे। जैसे अभी इस ग्लास के आजू बाजू में पानी की बूंदें दिखाई देंगी, देखो यहाँ पे दिखना चालू हो गई। अगर मैं कैमरे में दिखाऊं ना, देखो मुझे तो दिखाई दे रहा है, आपको नहीं दिखाई दे रहा। देखो रुको अभी थोड़ी देर और रुक जाओ, अभी दिखना चालू होगा, है ना। अभी अच्छे से नहीं दिख रहा होगा क्योंकि कैमरे मतलब कैमरा इसको जो है ठीक से दिखा नहीं पा रहा होगा, बट रुको थोड़ा सा रुको, अभी दिखेगा, ठीक है।
तो ऐसा आपको दिखाई देगा। एंड ये जो प्रोसेस है ना, इसी को हम क्या कहते हैं, कंडेंसेशन। यानी कि यहाँ पे होता क्या है कि एयर के अंदर, जैसे हमारे आसपास क्या है, हवा है, मेरे आसपास ये जो मैं यहाँ पे खड़ी हूँ ना, तो हवा है मेरे पास आसपास, और हवा में क्या होता है, वाटर वेपर होते हैं, ठीक है, जो पानी है ना, मतलब वाटर के जो वेपर है वो इसके अंदर होते हैं। तो जब ये ठंडे के संपर्क में आते हैं, यानी जब कोई कोल्ड चीज से इनका संपर्क होता है, तो फिर ये पानी की बूंदें जो है वो मतलब लिक्विड फॉर्म में हो जाती है, कुछ इस प्रकार से। जैसे आप देखेंगे ना यहाँ पर देखो, इधर लिखा भी है कि when the water vapor in the air comes in contact with cold surface, यानी जब ये कोल्ड सरफेस के कांटेक्ट में आता है तो फिर इसका कंडेंसेशन हो जाता है, राइट। एंड उसके बाद क्या होता है, ये ड्रॉपलेट्स बन जाते हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाता है, राइट। तो these droplets form on the outer surface of the glass, यानी जो ग्लास का आउटर सरफेस है वहां पे ये जो ड्रॉपलेट्स है आकर के फॉर्म हो जाते हैं, ठीक है। देखो मेरा ये बर्फ जल्दी गल नहीं रहा है, पर आप देखोगे ना आपको बूंदे दिखाई दे रही होंगी। देखो बूंदे दिखना चालू भी हो गई हैं, ठीक है, दिख रहा है कि नहीं? थोड़ा और गल जा भाई, अभी रुको, गल जाएगा तो पूरा दिखेगा, तब तक मैं आपको पढ़ाती हूँ, तब तक ये गल जाएगा। एंड यही प्रोसेस क्या, देखो कंडेंसेशन हो रहा है, यहाँ पे देखो आपको बूंदे दिखाई दे रही होंगी, ये देखो मेरे हाथ में पानी आ गया, देखो ऐसा मैंने उसको छुआ पानी आ गया। अब मैंने बर्फ किसके अंदर डाला था, ग्लास, ग्लास के अंदर डाला था, लेकिन फिर भी इसके बाहरी हिस्से पे कैसे पानी आ रहा है? हाँ तो वही तो है कि एयर के अंदर जो वाटर वेपर था, जब ये कोल्ड सरफेस के संपर्क में आया तो इसके आजू बाजू में पानी के ड्रॉपलेट्स आ गए। अभी देखना और अच्छे से आएंगे, अभी तो थोड़ा बहुत आया है, देखो दिख रहा है, तो ये ऐसे होता है, ठीक है। चलिए तो अब जरा हम लोग चलते हैं थोड़ा और आगे, राइट। और ये एक्टिविटी आप कैसे कर सकते हो, और भी बहुत तरीके हैं। एक और वहां पे तरीका दिया था कि आप प्रेशर कुकर को गर्म करो, उसके अंदर जो सीटी है उसको हटा दो, और फिर जब आप उसको देखोगे उसके ऊपर लिड रख देना, राइट। तो ठंडा होने के बाद ना उसमें से वाटर ड्रॉपलेट्स जो है वो नीचे गिरने लगती हैं, ठीक है, तो उसको भी आप देख सकते हो। चलो अभी हम आगे चलते हैं, इसको पहले पढ़ते रहते हैं, फिर जब ये पूरा पानी की बूंदें यहाँ पे आ जाएंगे मैं दिखाऊंगी आप लोगों को, ठीक है। चलिए तो, तो यहाँ पर हम जरा बात कर लेते हैं, किसकी बात कर रहे थे, आओ क्या होता है आपका कंडेंसेशन। तो the process of changing of water vapour into water vapour in the air into water is called condensation और डिस डेंसिफिकेशन। क्या कहा जाता है कंडेंसेशन या फिर डेंसिफिकेशन हम किसको कहते हैं? तो जब हमारे एयर के अंदर का जो वाटर है जब वो कंडेंस हो जाता है, कोल्ड सरफेस के कांटेक्ट में आता है, तो वो ना पानी के बूंदों जैसा तब्दील हो जाता है, and this is called the condensation या फिर डेंसिफिकेशन, ठीक है प्यारे दोस्तों। अच्छा अब यहाँ पे एक और बात दी गई है, देखिएगा वो वाला प्रोसेस जिसमें क्या होता है, जो वेपर है यानी कि जो गैस है, राइट, तो वो क्या होता है जब वो सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाता है and then it is called the sublimation. Okay, वैसे अगर मैं आप लोगों को सब्लिमेशन का बेसिक मतलब बताऊं, यहाँ पे इन तीनों को एक ही साथ इन लोगों ने ले लिया ना, तो इसीलिए ये सब्लिमेशन को भी इसी में मिला करके बोल रहा है कि गैस जो है वो सॉलिड में चेंज हो जाता है। लेकिन अगर आप बस एक सब्लिमेशन को अच्छे से मतलब अलग से पढ़ोगे ना, तो सब्लिमेशन क्या होता है मैं आपको बताऊं।
जैसे कोई सॉलिड वाली चीज़ है, राइट, तो जब हमने हीट उसको प्रोवाइड किया या फिर कुछ भी किया तो वो जानते हो वो सीधा सीधा गैस में चेंज हो गया, यानी वो लिक्विड में नहीं बदला। सुनना, सब्लिमेशन का एक्चुअल में मतलब क्या होता है, सब्लिमेशन का एक्चुअल में मीनिंग ये होता है, अब ये तीनों को एक साथ इन लोगों ने लिखा है ना तो एक ही साथ कंबाइन करके बोल दिया है, ठीक है। लेकिन सब्लिमेशन अगर आप एक अकेले पढ़ने जाओगे तो आपको पता चलेगा सब्लिमेशन क्या होता है। जैसे सबसे बेस्ट एग्जाम्पल किसका हो सकता है, कपूर का हो सकता है, कपूर, ठीक है। हम कपूर जब जलाते हैं तो देखो क्या होता है, वो कैसे रहता है, वो पहले सॉलिड रहता है। जब कपूर आप जलाते हो तो वो जब जलता है ना तो हवे में पूरा मिक्स हो जाता है, यानी कि वो डायरेक्ट गैस बन रहा है, यानी कि सॉलिड से सॉलिड से वो पूरा के पूरा क्या बन रहा है प्यारे बच्चों, गैस बन रहा है, ठीक है। तो ये सब्लिमेशन होता है, समझ में आया। और यहाँ पे सब्लिमेशन ये दिया गया है, तो अभी जो दिया है हम वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर यह है कि जब गैस जो है किसमें चेंज होता है, सॉलिड स्टेट में, and this is called the sublimation, right. और अगर टेम्परेचर जो है एयर का वो रिड्यूस होता है, कम होता है, its vapour holding capacity also reduces, यानी कि अगर टेम्परेचर कम होगा तो इसकी जो वाटर वेपर को होल्डिंग कैपेसिटी है, उसको होल्ड करने की कैपेसिटी है, इट ऑल्सो रिड्यूसेस, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पे समझिएगा, जैसे हम लोगों ने देखे थे ना humidity में रिलेटिव humidity, राइट, तो अगर आपके रिलेटिव humidity कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट होती है, ओके, then vapour जो है वो क्या होने लगता है, स्टार्ट्स कंडेंसिंग। आपको पता है ना रिलेटिव humidity क्या होता है, देखो हम लोगों ने देखा भी था, अब मैं आपको दिखाऊं रिलेटिव humidity के बारे में। ये देखो कहाँ गया, कहाँ गया ये, यहाँ पर आओ, देखो रिलेटिव humidity क्या होता है कि एब्सोल्यूट humidity को आप ऊपर लिखोगे और जो उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है उसे आप यहाँ पे नीचे लिखोगे, राइट। वो एयर की एब्सोल्यूट humidity, फिर वाटर वेपर होल्डिंग कैपेसिटी, इसको मल्टीप्लाई कर दोगे हंड्रेड से। तो जब ये हंड्रेड परसेंट होता है ना तो एट that time क्या होता है स्टूडेंट, जो आपका वेपर है वो ना कंडेंस होने लगता है, यानी कि वो धीरे धीरे पानी की बूंदें जो है वो बनने लगता है। समझ में आया आप सभी लोगों को? तो इस टाइम पे जैसे देखो यहाँ पे ड्यू पॉइंट दिया गया है, the temperature of the the temperature of the air should be dew point, ठीक है। ड्यू पॉइंट का मतलब क्या होता है, आप लोगों ने ठंडी के मौसम में वो जो ओस की बूंदे है ना वो आपने देखी होगी, ओस की बूंदे, ठीक है, पड़ती रहती है ना आकाश से, हमें लगता है आकाश से झम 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 करके कुछ तो बारिश हो रही है, पर ये एक्चुअल में है क्या, तो ये वही वाटर वेपर जो है वो ड्यू पॉइंट में जो है वो बदलने लगता है। समझ में आया? जब आपका रिलेटिव humidity हंड्रेड परसेंट रहेगा तब ठंडी के सीजन में हमें ये ड्यू पॉइंट ज्यादा देखने के लिए मिलते हैं। जब ठंडा मौसम होता है, ठंडी होती है, तो ये जो ड्यू पॉइंट मतलब जो ड्यूज ओस वगैरह होती है वो हमें देखने के लिए यहाँ पर मिलती है, ठीक है स्टूडेंट। चलिए, तो <clears throat> it implies that for condensation, तो इससे हमें क्या पता चलता है कि कंडेंसेशन के लिए temperature should be low and relative humidity must be high, यानी कि क्या होना चाहिए, टेम्परेचर कम होना चाहिए, क्योंकि ये जो ड्यू जो है मतलब जो ओस की बूंदें हैं वो हमें कब दिखाई देती है, ठंडी के सीजन में, जब टेम्परेचर क्या होता है काफी कम होता है, तब लो जब टेम्परेचर होता है तब हमें वो दिखाई देती है। समझ में आया? तो इससे हमें क्या पता चला कि अगर हम चाहते हैं कि कंडेंसेशन हो तो टेम्परेचर कैसा होना चाहिए, लो होना चाहिए, और जो आपका रिलेटिव humidity है ना वो हंड्रेड परसेंट बोला है, यानी कि एकदम हाई होना चाहिए। जब रिलेटिव humidity हाई होगा, ओके, और, और क्या होगा, और यहाँ पे देखो टेम्परेचर जब आपका कम होगा तब जाके ये कंडेंसेशन वाला जो प्रोसेस है वो होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो कि in the free environment condensation of the vapour in the air occurs around fine fine particles, यानी जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं उनके आसपास में ये होता है, डस्ट, डस्ट, सॉल्ट, ये सब मिक्स होते हैं ना हमारे एयर में, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज बताती हूँ, जैसे देखो ड्यू होता है, फ्रॉस्ट होता है, फॉग होता है, ये सभी क्या है, ये सभी कंडेंसेशन के फॉर्म है जो ग्राउंड लेवल पे होते हैं। और अगर हम बादलों में देखेंगे, आकाश के अंदर देखेंगे, ठीक है, तो ये क्लाउड्स के फॉर्म में फॉर्म होते हैं, ठीक है। क्लाउड जो इधर उधर तैरते रहते हैं, बादल इधर उधर घूमते नहीं रहते। तो अगर हम अपने आसपास की बात करें, ग्राउंड लेवल की बात करें, तो यहाँ पर हमें इस फॉर्म में ये कंडेंसेशन, जैसे बादल जो फॉर्म हुए ना, वो एक्चुअली किसका परिणाम है जानते हैं आप लोग, कंडेंसेशन का ही परिणाम है कि पानी मतलब जो भाप है, जो वाटर वेपर है, वो ऊपर की तरफ गया, ऊपर जा करके वो क्या हुआ, जब उसको ठंडा वातावरण मिलता है तो वो धीरे धीरे करके ना पानी की बूंदे जैसा, मतलब वो उसके, वो वैसा चेंज होने लगता है, राइट। और क्या होता है, वो धुआं धुआँ जैसा बन के और फिर ऐसे आकाश में इधर से उधर, उधर से उधर तैरते रहते हैं, तो हम कहते हैं बादल बन गए, समझ में आया। तो बादल तो ऊपर बन रहे और हमारे जो ग्राउंड लेवल पे है वो क्या होता है, वो आपके ये होते हैं, ड्यू होता है, फ्रॉस्ट होता है एंड फॉग होता है। अब आप सोचेंगे ड्यू क्या है, ड्यू मतलब ओस। फिर उसके बाद अगर मैं फॉग की बात बताऊं, फॉग जैसा धुंध धुंध नहीं दिखाई देता, वो होता है। और फिर यहाँ पे अगर आप इसकी बात करोगे, यही फ्रॉस्ट यानी भी वही, वही बात बोली जा रही है, ठीक है। चलिए समझ में आया कि नहीं, ये तीन अलग अलग नाम है तो आप ऐसे मत समझो कि ये अलग अलग कुछ प्रकार है। देखो ड्यू यानी क्या होता है, ओस की बूंदे। फ्रॉस्ट यानी क्या, आ, मतलब वो भी ठंडे के कारण ही ऐसा होता है, बर्फ जैसा कुछ जम जाता है, ओके, बर्फ, ज़मीन पर बर्फ की, मतलब आप देखोगे ना तो सुबह सुबह उठ करके आपको ये ज़मीन पे ओस की बूंदे जैसा कुछ गिरा हुआ दिखाई देगा, ऐसा लगेगा कि बर्फ जमा हुआ है चादर जैसा, ठीक है। एंड फॉग तो मैंने आपको बताया धुंध, समझ में आया। चलिए आगे चलते हैं, आगे हम किसकी बात करेंगे। हाँ, अभी ये जो मेरा पानी है ना, इसके ऊपर बूंदे आई कि नहीं, ये देखो भाई आ चुकी है बूंदे, देख रहे हैं आप सब लोग, कैमरे में दिखाती हूँ, देखो नहीं दिख रहा, देखो देखो देखो, अब मैं ऐसे लेकर के दिखाऊँगी ना तब दिखेगा। देखो यहाँ पे पानी की बूंदें इसके ऊपर जम चुकी हैं, ठीक है। देखो अगर मैंने ना इसको रुमाल को इससे, रुमाल से इसको पोछा ना तो देखो क्या होगा, देखो ये साफ हो गया, दिख रहा है आप सभी लोगों को, देखो इसके अंदर पानी भी आ चुका है रुमाल के अंदर, समझ में आया। तो ये पूरा प्रोसेस होता है कंडेंसेशन का। चलिए अब हम किसकी बात करेंगे, ये चीज तो आप समझ चुके हैं। अब हम यहाँ पे क्लाउड्स की बात करेंगे एंड टाइप्स ऑफ क्लाउड्स, यानी कि क्लाउड्स क्या होते हैं। क्लाउड्स तो मैंने आपको बताया ना कैसे फॉर्म होते हैं, ऐसे ही पानी भाप बन करके ऊपर गया, ठंडा मौसम मिला, कंडेंस हुआ, फिर वो धीरे धीरे करके बादलों में तब्दील हो जाते हैं, ठीक है। और टाइप्स ऑफ क्लाउड्स देखेंगे तो आइए हम समझ लेते हैं थोड़ा, यहाँ पे कुछ और बातें दी गई हैं। अच्छा एक और बात समझ लो, देखो यहाँ पे एक तो स्मोक होता है, है ना, दूसरा फॉग होता है। आप दोनों में क्या डिफरेंस होता है, देखो जो फॉग है ना वो किससे बना होता है, तो जो एयर के अंदर वेपर है बस उससे बना हुआ होता है। लेकिन अगर मैं स्मॉग की बात करूँ तो इसके अंदर जो पॉल्यूटेड मतलब जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं ना वो सारी चीजें इसके अंदर मिले हुए होते हैं, समझ में आया। यानी आप बोल सकते हो कि स्मॉग कैसा होता है, पॉल्यूटेड जैसा कुछ होता है, ठीक है। चलिए आगे चले, यहाँ पे देखिएगा कंडेंसेशन अकर, कंडेंसेशन जो है वो कहाँ पर होता है देखिएगा, around minute particles. Minute particles मतलब जैसे मिनट सबसे छोटी इकाई होती है जब हम टाइम देखते हैं, वैसे आप ये समझ, ये भी समझिएगा कि जो सबसे छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं ना उसके आसपास में कंडेंसेशन होता है एटमॉस्फेयर के अंदर। कंडेंस वाटर और snow particles in the clouds are very fine, a very fine and almost weightless. यानी क्या होता है, सुनिए, जो कंडेंस वाटर होता है यानी जो धीरे धीरे करके ठंडा होता रहता है, जैसे यहाँ पे ये कंडेंस हो रहा था, राइट, तो ये क्या होता है, ये काफ़ी छोटे पार्टिकल्स होते हैं, काफ़ी फाइन पार्टिकल्स होते हैं, राइट, एंड ये लगभग वेटलेस होते हैं, इसमें वेट नहीं होता, इसीलिए क्या होता है कि ये बादल के फॉर्म में इधर से उधर हवे के साथ ना ऐसे भटकते रहते हैं, यानी कि घूमते रहते हैं। बादल हम देखते हैं ना, इधर से उधर, उधर से उधर, ऐसे ऐसे करके जाते रहते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखो, ये देख रहे हो इतना बड़ा क्या है, ये है आपका बारिश का बूंद। अब बारिश के बूंद में देखो बहुत सारी चीजें होती हैं, फाइन पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, और क्या होता है, कंडेंस वाटर पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, फाइन पार्टिकल्स, छोटे छोटे पार्टिकल्स और ये वाटर पार्टिकल्स इसके अंदर पाए जाते हैं। अच्छा, land and water get heated because of heat of the sun. अब फिर से यहाँ पे वही बोला गया एक बार, है ना, यहाँ पे एक ही चीज को कई बार दोहराया हुआ रहता है। देखो कि जो लैंड एंड वाटर है वो सन के कारण क्या होते हैं, जब सन से हीट आती है उसके कारण वो गर्म, ये गर्म हो जाते हैं, ठीक है। फिर सरफेस का जो एयर है, हमारे अर्थ के सरफेस का जो एयर है वो गर्म हो जाता है और गर्म होकर के वो ऊपर जाने की कोशिश करने लगता है, ठीक है। तो वही हॉट एयर जो है वो ऊपर जाने की कोशिश करने लगता है। फिर जब ऊपर जाता है तो जो टेम्परेचर रहता है एयर का वो धीरे धीरे करके रिड्यूस होता है, राइट। और जो मॉइस्चर होल्डिंग इसकी कैपेसिटी है एंड it also reduces, वो भी रिड्यूस होने लगती है एयर के अंदर की। और रिलेटिव humidity क्या हो जाता है प्यारे बच्चों, इंक्रीज हो जाता है, मतलब रिलेटिव humidity इंक्रीजिंग पोजीशन में आ जाता है, अब वो इंक्रीज होने लगता है। फिर the water vapour in the atmosphere turns into water and snow. फिर उसके बाद जो वाटर वेपर है, अब क्योंकि रिलेटिव humidity इंक्रीज हो रही है ना, हंड्रेड परसेंट जब रिलेटिव humidity रहेगी तो समझना कि कंडेंसेशन शुरू हो गया। तो क्या होता है कि जो एटमॉस्फेयर के अंदर वाटर वेपर है ना वो पानी और स्नो में यानी बर्फ में चेंज होने लगता है। एंड इसी पॉइंट को हम क्या कहते हैं, dew point level of that air, यानी कि वो जो पॉइंट रहता है कि जब ये कंडेंस होने लगे that is called the dew point level of the of that air, ठीक है। The level of condensation is determined by the water vapour in the air, यानी कि जो लेवल ऑफ कंडेंसेशन है ना वो किसके, मतलब कौन से बेसिस पे आप डिटरमाइन कर सकते हो, निश्चित कर सकते हो, तो water vapour in the air, यानी कि एयर के अंदर कितना वाटर वेपर है, ठीक है। आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि that the freezing point is also dependent on the altitude and water vapour, यानी कि जो हमारा फ्रीजिंग पॉइंट होता है किसी भी पानी का, ठीक है, तो वो भी किसके ऊपर डिपेंड होता है, एल्टीट्यूड यानी कि ऊंचाई और वाटर वेपर के ऊपर वो डिपेंड होता है। फ्रीजिंग पॉइंट मतलब जब ये स्नो में बदल जाते हैं ना आ, ये वाटर वेपर, ठीक है, समझ में आया। चलो अब आगे बढ़ते हैं, देखो कंडेंसेशन की वजह से क्या होता है, जो फाइन पार्टिकल्स हैं, fine particles of ice and water float in the air at a greater greater height, यानी कि कंडेंसेशन की वजह, वजह से जो ये बर्फ और जो वाटर है, ठीक है, कंडें, ये क्या होते हैं, ये ऊपर जा करके ऐसे करके फ्लोट करने लगते हैं। फ्लोट यानी क्या होता है, तैरने लगते हैं एयर के साथ, right. And they accumulate around dust particles in the air, मतलब एयर के जो, मतलब एयर में जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनके आसपास वो इकट्ठा हो जाते हैं, फिर उसके बाद ये साइज में बढ़ने लगते हैं, और फिर उसके बाद बढ़ने के बाद क्या आता है, सुनो, they are accumulation together is called a cloud. जब ये बढ़ने लगेंगे, इकट्ठा होने लगेंगे, सब लोग एक साथ एक साथ इकट्ठा होने लगे, तो जब वो इकट्ठा होते हैं तो इसी को हम क्या कहते हैं, बादल यानी कि क्लाउड कहते हैं, राइट। अब सुनो, because of vertical flow of the wind, अब क्योंकि विंड जो है वो वर्टिकली फ्लो हो रहा है, तो इसकी वजह से क्या होता है, they float in the atmosphere, यानी कि एटमॉस्फेयर में फ्लोट करते रहते हैं, तैरते रहते हैं। जैसे कि काइट, काइट को जब हम एक, एक ऊपर तक पहुँचा देते हैं, फिर उसके बाद कैसे वो आजू बाजू तक ऐसे घूमते रहता है, है ना, ऊपर जाने के बाद ठीक उसी प्रकार से जो क्लाउड्स हैं, है ना, क्योंकि अब एयर जाते जा रहे जाते जा रहे नीचे तो आने नहीं देगा, तो इसीलिए वो बादलों में इधर से उधर इधर से उधर बादल बन करके भटकते रहते हैं, यानी कि फ्लो करते रहते हैं, ठीक है। अच्छा देखो, ये बादलों के अलग अलग टाइप है। अगर आप देखोगे तो मेनली थ्री टाइप के आपके क्लाउड्स पाए जाते हैं। एक तो आ, सबसे कम ऊंचाई पे, जिसको हम क्या कहेंगे, लो एल्टीट्यूड वाले क्लाउड्स, फिर उसके बाद मीडियम एल्टीट्यूड, और फिर सबसे ऊपर आता है हमारा हाई एल्टीट्यूड वाले क्लाउड्स, ठीक है। ऐसे करके देखो, जो हमारे यहाँ पे बारिश होती है ना, वो जनरली जानते हो ये ऊपर वाले बादल नहीं करते, ऊपर वाले तो बस दिखावटी है, हाँ ये बस दिखावटी है, ठीक है। एक्चुअल में कौन बरस रहा है, ये जो नीचे वाले हैं ना ये बरसते हैं, ये जो काले काले दिख रहे हैं ना, आप देखते होंगे जब बारिश होने वाले रहती है तो जो बादल, बादल जो है ना वो कहाँ पर आते हैं, हमारे एकदम नीचे, है ना, मतलब वो एकदम पास में हमें दिखाई देते हैं और उन्हीं से बारिश होती है। ये बात भी ध्यान रखना है आप सभी लोगों को, ठीक है, इन्हीं से बारिश होती है, ये तो बस दिखावटी है देखने के लिए। कभी इस वाले देखो, कभी ऐसे वाले बादल से बारिश होते हैं आपने देखा है, जब मौसम साफ रहेगा ना तब हमें ऐसा वैसा ऐसा बादल देखने मिलता है, ठीक है, वैसा नहीं देखने मिलता, ठीक है, समझ में आया। चलिए, तो क्लाउड जो है वो अलग अलग एल्टीट्यूड पे पाए जाते हैं। यहाँ पे तो वही बातें दी गई हैं कि जो क्लाउड्स हैं which form at greater altitude, जो सबसे ऊपर पाया जाता है, है ना, तो वो, वो क्या है, वेरी फाइन स्नो पार्टिकल्स, वो बहुत ही छोटे छोटे बर्फ के पार्टिकल्स हैं, right. And the process of evaporation and condensation occurs, condensation occur consecutively in the कॉन्सी, देखो कॉन्सिक्यूटिव होता है ना, वही लिखा है, consecutively in the consecutively, okay, in the clouds. Specific type of clouds cause rainfall on the earth, ठीक है, अलग मतलब एक स्पेसिफिक टाइप के क्लाउड्स होते क्लाउड्स होते हैं जिसकी वजह से क्या होती है, बारिश होती है हमारे अर्थ के ऊपर, ठीक है। The proportion of vapour is more near the earth surface, यानी कि हमारा जो अर्थ सरफेस है ना प्यारे बच्चों, यहाँ पे प्रोपोर्शन ऑफ वेपर जो है ये ज्यादा होता है, बिल्कुल सही बात है। जब हम ऊपर की तरफ जाते रहते हैं सी लेवल से तो जो अमाउंट ऑफ वेपर है ना वो डिक्रीज होने लगता है। हेंस क्या होता है कि जो लोअर एल्टीट्यूड के एयर है, अ, मतलब एयर नहीं क्लाउड्स, ठीक है, जो लोअर एल्टीट्यूड यानी जो नीचे वाले क्लाउड्स है ना वो क्या होते हैं, वो साइज में लार्ज होते हैं, बराबर। और हाई एल्टीट्यूड के क्या होते हैं, स्मॉलर होते हैं। देख लो यहाँ पर जो नीचे लो एल्टीट्यूड में जो, अ, ये बादल बने हैं, ये देखो इनका साइज कितना बड़ा बड़ा है, लेकिन आ-, आप ऊपर वाले देखो ना, ये जो एकदम हायर पे है कितने छोटे छोटे हैं। तो इसके पीछे का यही तो कारण है कि हमारे मतलब जो सरफेस वाला एरिया रहेगा, जो नज़दीक में रहेगा, वहाँ पे वेपर ज़्यादा है और वेपर से ही तो ये फॉर्म होते हैं, इसलिए बड़े बड़े फॉर्म हो रहे हैं। लेकिन ऊपर जाओगे तो वेपर की मात्रा कम हो जाएगी जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाते जाओगे, इसीलिए देखो छोटे छोटे बादल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे, बादल यानी वही क्लाउड्स, ठीक है। अब चलो यहाँ पे जो क्लाउड के अलग-अलग टाइप है ना उनकी चर्चा हम जरा कर लेते हैं, लेकिन उससे भी पहले कंडेंसेशन समझाने का आपको वक्त आ चुका है। एज देखो यू कैन सी here, देखो इसके अंदर से पानी भी टपक रहा है, देख रहे हो, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये था, अभी तक ये बर्फ गला नहीं, ठीक है, गल नहीं रहा है, गलेगा धीरे धीरे, ये देखो, है ना। मैं तो बर्फ डाल के पानी पीती रहती हूँ, हाँ <laughs> लेकिन जिसको खांसी वगैरह होता रहता पीना मत, है ना, नहीं तो और, और सर्दी पकड़ लेगी। चलो आओ अब यहाँ पे चलते हैं। कंडेंसेशन मैंने आपको समझा दिया, खुद करके देख लेना, ओके। तो देखो ये बल-, बादल के अलग-अलग टाइप होते हैं, टोटल टेन टाइप्स के आपके बादल हैं। मेनली तो थ्री टाइप्स है, कौन-कौन से? एक तो सबसे ऊपर वाले जो सात हजार से फोर्टीन थाउजेंड, अ, किलोमीटर तक होते हैं, मीटर्स तक होते हैं, अ, seven thousand to fourteen metre तक होते हैं। और दूसरे दो हज़ार से सात हज़ार मीटर तक होते हैं, और तीसरे, अ, मतलब दो हज़ार से कम, दो हज़ार से कम वाले। देखो पहला सात हज़ार से फोर्टीन थाउजेंड तक, और दूसरे दो हज़ार सात हज़ार, और फिर ये लास्ट में दो हज़ार से भी कम, ठीक है। अच्छा आओ मैं आपको अब बताऊं इन जो अलग-अलग टाइप के बादल है ना उनके बारे में, ठीक है। चलो इसमें देखो तीन टाइप आ जाता है, एक तो सीरस होता है, दूसरा हमारा सीरो स्टेटस होता है, तीसरा हमारा सीरो क्यूमुलस होता है। फिर इसमें अगर आप देखोगे तो दो टाइप आपको देखने के लिए मिलेगा, ऑल्टो स्टेटस और ऑल्टो क्यूमुलस। इसमें अगर आप देखेंगे तो पांच अलग-अलग प्रकार के देखने को मिल जाएंगे, स्ट्रेटो क्यूमुलस, स्टेटस और निम्बो स्टेटस, ठीक है। अब ये जो दो प्रकार के बादल है ना सन-, अ, बच्चों, ये this is the most important, क्योंकि इन्हीं की वजह से क्या होता है, हमारे पृथ्वी के ऊपर बारिश होती है, ये दो बादल ही बारिश करवाते हैं। और इनमें भी जानते हो ये वाले जो बादल होते हैं ना, इनके वजह से बिजली चमकती है। आप देखते होंगे बारिश के मौसम में कैसे बिजली चमकने लगती है, तो वो किसके कारण होता है, ये जो क्यूम, अ, क्यूमुलोनिम्बस बादल है ना, इनकी वजह से, ठीक है। हम देखते हैं ये काफी लंबे, मतलब काफी बड़े होते हैं, और इनसे जो बारिश होती है ना वो ज्यादा टाइम तक नहीं होती, ये भी ध्यान रखना, अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो आओ स्टूडेंट अब हम एक एक प्रकार के जो अलग-अलग टाइप के बादल हैं उनकी चर्चा कर लेते हैं। देखो।
हाई एल्टीट्यूड वाले बादल हम देख लेते हैं, हाई क्लाउड जिनको हम कहते हैं, ठीक है। तो देखिएगा ये जो क्लाउड्स है ना, these are mainly made of ice particles, यानी कि जनरली मेनली किसके बने होते हैं, तो जो आपके आइस पार्टिकल्स होते हैं ना उनके बने हुए होते हैं, यानी बर्फ के जो पार्टिकल्स होते हैं वो, ठीक है। And they can be classified, इनको हम क्लासीफाई कर सकते हैं तीन टाइप में। एक तो होता है सीरस, दूसरा होता है सीरो क्यूमुलस और तीसरा होता है सीरो स्ट्रेटस, ठीक है। अब ये कैसे कैसे होते हैं समझिएगा। सीरस जो है वो कैसे होते हैं, विस्पी। विस्पी यानी क्या होता है प्यारे दोस्तों, विस्पी यानी कैसे आ, आपको लगेगा ना तंतु में, यानी कि धागे जैसा आपको ये समझ में आएगा, ठीक है प्यारे दोस्तों, समझ में आ रहा है। तो विस्पी जैसा होते हैं, ओके, ठीक है, यानी हम क्या कह सकते हैं लच्छेदार तरीके से, राइट। और फिर उसके बाद सीरो क्यूमुलस क्लाउड जो है वो कैसे हमें दिखाई देते हैं, स्मॉल वेव्स के जैसा, जैसे कैसे छोटी छोटी लहरें आती हैं वैसे आपको ये दिखाई देंगे, बराबर। और ये जो सीरो स्टेटस टाइप के बादल है ना वो आपको कैसे दिखाई देंगे, जैसे आप सो करके जब उठते हो, है ना, जब चादर ओढ़ करके आप सोते हो तो जब आप उठिएगा तो आप देखेंगे जो आपका चादर रहेगा ना उसके ऊपर कुछ आ, ऐसे रिंकल्स पड़ चुके होंगे, रिंकल्स मतलब रिंकल्स को क्या कहते हैं, सिलवटें पड़ चुकी होंगी, है ना। तो ये आपको वैसे दिखाई देते हैं, बेडशीट के रिंकल जैसा आपको दिखाई देते हैं सीरो स्ट्रेटस टाइप के जो क्लाउड्स होते हैं वो, ठीक है। And they generally have a halo around them. Halo का मतलब क्या होता है, हेलो, हेलो क्या होता है, जैसे मैं आपको बताऊं तो कोई भगवान जी को हम देखते हैं ना टीवी में दिखाते हैं कोई भगवान जी, है ना, तो आप देखते होंगे जब वो भगवान जी प्रकट होते हैं तो आप देखिएगा उनके पीछे सिर पर, ठीक है, उनके पीछे ना ऐसा गोल गोल आपको बनता हुआ दिखाई देगा, मतलब ऐसा लगता है उसके अंदर से प्रकाश निकल रहा है, तो वो है आपका हेलो, जिसको हम क्या कहते हैं, प्रभार कहते हैं हिंदी में, देखो, ठीक है। तो इनके आसपास जनरली ये आप देखने के लिए मिल सकता है आपको, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं <clears throat> किसकी बात करेंगे, मीडियम क्लाउड्स की। और मीडियम क्लाउड्स के दो टाइप है, आप देख सकते हो। तो these includes, इसके अंदर क्या कौन कौन से क्लाउड्स आते हैं, अल्टो क्यूमुलस और ऑल्टो स्ट्रेटस, ठीक है, ये दो टाइप के क्लाउड्स आते हैं, ठीक है, मान लिया। फिर alto cumulus are in the form of, जो अल्टो क्यूमुलस है वो कौन से फॉर्म में होते हैं, लेयर्स के फॉर्म में होते हैं, और इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, वेव लाइक स्ट्रक्चर, यानी वही है लहरों के जैसा होता है, जैसे लहरें तरंगे उठती है ना वैसा होता है। और दे आर मोस्टली, ये कौन से कलर में होते हैं, white in colour have a grey shade, यानी कि क्या होता है व्हाइट कलर में होते हैं और उनका शेड कैसा होता है, ग्रे शेड में होते हैं। और जो ऑल्टो स्टेटस है यानी कि ये वाले बादल वो कैसे होते हैं, तो ये ज्यादा थिक नहीं होते हैं, ठीक है। Altostratus are not very thick, the sun can be seen, मतलब ये ज्यादा ना मोटे नहीं होते हैं। आप क्या कर सकते हो, अगर ये बादल रहेंगे ना तो आप लोग आसानी से जो सन को है वो देख सकते हो। जैसे कोई ओढ़नी होती है ना, चुनरी, मतलब ओढ़नी अगर मैं आपको दिखाऊं, ओढ़नी पता है ना, दुपट्टा, ठीक है, तो दुपट्टा आता है ना ऐसे हल्के रंग का, अगर मैं आपको दिखाऊं, मेरे पास है, रुको मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है।
ये नहीं, रुको, हाँ कैसा दिखाई देगा, मेरे पास ये वाला दुपट्टा है जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। Let's see, आप देखो ध्यान से, ये जो, ये जो है, ठीक है, अगर मैं इसको अपने सामने ला रही हूँ तो आप देखना, आप ना उधर से मुझे देख सकते हो। देखो यहाँ पे दिख रहा है, मैं दिख रही हूँ ना आप सभी लोगों को, देखो ध्यान से देखो, मैं दिख रही हूँ, धुंधला धुंधला दिख रही हूँ, पर मैं आप लोगों को दिखाई दे रही हूँ। तो ऐसे ही वो होते हैं हमारे अल्टो स्टेटस, कहा गया अल्टो स्टेटस वाले बादल, ठीक है, जो ज्यादा थिक तो नहीं होते हैं, लेकिन यस हम क्या कर सकते हैं, मतलब वो ज्यादा थिक नहीं है, ज्यादा मोटे नहीं होते, इसकी वजह से हम यहाँ पे खड़े हैं ना, तो उन बादलों में से हम हमारे सन को देख सकते हैं, ठीक है। और कैसा सन दिखाई देगा हमें, मिल्की जैसा। जैसे अभी मैंने ये दुपट्टा मेरे सामने किया था तो मैं आपको कैसे दिख रही थी, एक बार फिर से देखो फिर समझ जाओगे। बताओ, ये मिल्की जैसा मैं आपको दिखाई दूँगी, देखो दूध, दूध के जैसा, देखो दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं, देख रहे हो, ऐसा लग रहा है सब चीज सफेद सफेद हो गया, ठीक है। तो ये है, ठीक। चलो <clears throat> अब मैं इसको रख देती हूँ यहाँ पर। आइए, तो यहाँ पर मैंने आपको ये मीडियम क्लाउड्स भी पढ़ा दिए हैं। Let us see the low clouds. Now low clouds के तो पाँच टाइप्स हैं, जिसमें से मेनली दो ही से बारिश वगैरह हमारे अर्थ के ऊपर होती है, हमारी पृथ्वी पर। बाकी ये तीनों भी आपको पढ़ना है। आइए हम इनको भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे टोटल पाँच टाइप्स होते हैं हमारे आ, क्लाउड्स के। देखो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे स्ट्रेटो क्यूमुलस की। तो ये जो स्ट्रेटो, देखो अलग अलग है, आप समझो, नहीं तो आप सोचो ये दोनों, ये भी स्ट्रेटो ये भी स्ट्रेट, नहीं, यहाँ पे देखो क्या है ऑल्टो स्ट्रेटस, ठीक है, यहाँ पे क्या है स्ट्रेटो क्यूमुलस, राइट। तो ये कैसे होते हैं, ये लेयर्स में होते हैं, लेयर बाय लेयर, राइट। और इनका कलर जो है वो कैसा हो सकता है, वो व्हाइट से लेकर के अर्थी, मतलब सफेद से लेकर के अर्थी कलर, यानी क्या, जैसे मिट्टी कलर कैसे होता है, हमारी जमीन किस कलर की होती है, ग्रे कलर की, वैसा हो सकता है, ठीक है। फिर round clusters of clouds can be here, मतलब क्लाउड्स का जो पूरा ऐसे गुच्छा है, क्लस्टर यानी वही होता है गुच्छा, मतलब एक झुंड, ठीक है, तो वैसा यहाँ पर पाया जा सकता है, राइट। अब चलो स्ट्रेटस क्लाउड्स की बात करेंगे। देखो अभी हमने बात की थी स्ट्रेटोक्यूमुलस की, अब हम ये बात करेंगे स्ट्रेटस की, ठीक है। तो स्ट्रेटस वाले जो बादल होते हैं ना, वो कैसे होते हैं, वो भी लेयर्स में होते हैं, and they are ash coloured, यानी कि ये राख के जैसा होता है। जैसे राख का कैसा कलर होता है, आप देखते होंगे आपने आग लगाई फिर उसके बाद जो राख बचती है वो किस कलर के होते हैं, वैसे ये भी हो जाते हैं। And their base is uniform, यानी कि जो इनका बेस है, ओके, जो नीचे वाला हिस्सा है दैट इज यूनिफॉर्म, यानी कि वो समतल होता है, ओके। और फिर उसके बाद यहाँ पे आ जाता है हमारा, देखो निम्बो स्ट्रेटस बादल। तो ये कैसे होते हैं, तो इनके जो लेयर्स है ना वो कैसे होते हैं, थिक लेयर होती है और ये ग्रे कलर के होते हैं। अगर आप देखोगे ना तो ग्रे ऐश का मतलब क्या हुआ, ये डार्क में, जैसे ये भी ऐश कलर यानी कि राख कलर का होता है, ये भी राख कलर का होता है, बट वो थोड़ा सा हल्का होता है, ये थोड़ा सा गाढ़ा होता है, समझ में आया। और इनकी वजह से क्या होता है, कंटिन्यूअस रेनफॉल एंड स्नोफॉल होते हैं। अभी आप बोलोगे कि आप कह रहे हो कि इससे इससे बारिश होती है, तो देखो प्यारे बच्चों इससे इससे ज़्यादा बारिश होती है, लेकिन अगर आप इनकी बात करोगे ना, ये जो नीचे वाले लो वाले जो जनरली देखा जाए तो जो नीचे वाले एरिया वाले बादल होते हैं ना, इन्हीं से बारिश होती है, तो ये सभी नीचे में ही तो आ रहे हैं, तो इनसे भी बारिश हो सकती है। अब अगर मैंने बस इन दोनों को बोला तो ऐसा थोड़े ना कि बस इन्हीं दोनों से होगा, और भी बादल जो है उनसे भी बारिश हो सकती है। तो वही दिया है, इनकी वजह से क्या होता है, जो निम्बो स्ट्रेटस है इनकी वजह से कंटिन्यूअस रेनफॉल होता है, इवन स्नोफॉल यानी कि जो बर्फबारी होती है ना उससे भी, इससे ये भी होता है, ठीक है। चलिए <coughs> अब जो हमारा ये दोनों टाइप के बादल है ना, क्यूमुलस और क्यूम्यूलोनिम्बस, ठीक है, इनके बारे में हम फटाफट से पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद ये चैप्टर आपका यहाँ पे हो जाने वाला है फिनिश्ड। ओके चलिए आइए अगर मैं आपको बताऊं कि क्यूमुलस क्लाउड्स क्या होते हैं, तो ये जो क्लाउड्स है ना ये जनरली कहाँ से कहाँ तक के ऊंचाई पे फॉर्म होते हैं, तो ये देखो 500 मीटर से 6000, 6000 दिया है, इसको काट देना, 600 आएगा, ठीक है, 6000 नहीं आएगा, ध्यान रखो, ये गलती से यहाँ पे लिख दिया है, इसको काट देना। ये 6000 मीटर के ऊंचाई तक पाए जाते हैं and the vertical flow of the air adds to the formation of this clouds, यानी कि जो हम देखते हैं ना एयर जो है वो कैसे करके ऊपर जाता है वर्टिकली, <laughs> वर्टिकली देखो ये फ्लो होता है ना, तो इसी वजह से ये प्रकार के जो बादल हैं वो फॉर्म होते हैं, right. These are the huge and dome shape, यानी कि ये ज़्यादा मतलब ये कैसे होते हैं, बड़े-बड़े होते हैं और डोम शेप के होते हैं, यानी गुंबद आकार के होते हैं। गुंबद आपको पता है ना, ऐसे करके जो होता है, ठीक है, ऐसे ऐसे जो होता है ना, दिस इज अ गुंबद, ठीक है, तो ये गुंबद के आकार के होते हैं, समझ में आया, डोम शेप होते हैं। फिर एंड इनका कलर कैसा होता है, ग्रे कलर होता है। Cumulus clouds are an indicator of, ये किसके इंडिकेटर है, तो प्लीजेंट वेदर के इंडिकेटर है। हम देखते हैं ना जब आसमान में काले काले बादल छा जाते हैं तो हम कहते हैं अरे वाह कितना अच्छा, एकदम ज़्यादा काले नहीं, थोड़े थोड़े ग्रे कलर के रहते हैं, तो हम कहते हैं ना कितना अच्छा सुहावना मौसम है, वाह वाह कितना अच्छा मौसम है, ऐसा कहते हैं ना। तो ये प्लेजेंट वेदर, वेदर का क्या है, सूचक है, इंडिकेटर है। And the vertical expanse of this clouds increases so so much that they turn into cumo, cumulonimbus clouds and bring rain, यानी कि जब यही बादल क्या हो जाते हैं, जब यही बादल ना आ, क्या हो जाते हैं, मतलब एक्सपांड होते हैं, ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि अब वही बादल आपके ये बन जाते हैं, ये टाइप के बादल बन जाते हैं और इनसे फिर बारिश होने लगती है। समझ में आया आप सभी लोगों को? तो देखो बारिश करने वाले मेन बादल जो देखा जाए तो एक तो निम्बो वाला निम्बो स्ट्रेटस होता है और दूसरा ये क्यूम्यूलोनिम्बस क्लाउड्स, ठीक है। इससे तो देखो इस ये, ये तो बस क्या जब ये आता है तो ऐसा लगेगा बहुत ही अच्छा सा वातावरण बन चुका है, प्लेजेंट वेदर बन चुका है, ऐसा लगता है, ठीक है। ये बादल भी आते हैं, आप देखते होंगे, राइट। चलिए अब हम बात करते हैं क्यूम्यूलो, क्यूम्यूलोनिम्बस क्लाउड्स की, ठीक है। आइए इनको भी समझ ले फटाफट से, तो देखेंगे इधर देखिए ये जो क्लाउड्स हैं These are characteristics clouds, characteristic cloud which are indicator of thunderstorm, यानी कि जब ये आया ना तब समझ लेना अब तूफान आने वाला है। यानी कि थंडरस्टॉर्म का मतलब आप जानते हो, यानी कि अब ना गरज होने वाली है। थंडर यानी क्या होता है, जैसे बादल, बादल, बादल नहीं, जो बादल है वो कैसे गरजता है, आप देखते होंगे बादल आता है पहले, सबसे पहले गड़गड़ गड़गड़ आवाज आती है, गरजता है और फिर जाके बरसता है, राइट। तो यही है थंडरस्टॉर्म। ये बादल आया मतलब समझ लेना अब तो कुछ बहुत हलचल होने वाली है, ठीक है। फिर this looks like a huge mountain, ये ना बहुत बड़े पर्वत के जैसा दिखाई देते हैं और इनका कलर कैसा होता है, एकदम डार्क होता है, पूरा काले काले बादल छा छा जाते हैं। There is thunder accompanied by lightning, मतलब इसकी वजह से क्या होता है समझेंगे आप लोग, सुनिए यहाँ पर ना जो बिजली है वो भी चमकती है और, और क्या होता है थंडर यानी कि आवाज भी होती है, है ना। बिजली देखो, ये देखो बिजली चमक रही है और इसके साथ साथ जो है आवाज भी हो रही है गड़गड़ाहट की, ठीक है। तो ये थंडर, थंडर का मतलब वही गरज होता है, जैसे बादल गरजते हैं और लाइटनिंग यानी क्या होता है वही बिजली का चमकना, ठीक है। They bring rain with storm and may sometime bring hail stones, यानी कि क्या होता है ये क्या क्या लाते हैं, तो ये ना इनकी वजह से बारिश होती है, फिर इनकी वजह से तूफान भी आएगा और, और कभी-कभी क्या होता है हेल स्टोन, यानी कि आप देखते होंगे कभी-कभी बारिश होती है ना उसके साथ-साथ पत्थर के टुकड़े पड़ने लगते हैं। अब पत्थर मतलब कोई पत्थर सही में नहीं पड़ेगा, ऐसे बर्फ के टुकड़े, ठीक है। ये तो मैंने बहुत बड़ा ले लिया, छोटे छोटे एकदम छोटे छोटे गोल गोल से बर्फ के टुकड़े पड़ने लगते हैं, तो वो क्या है वही उसी को यहाँ पे बोला गया है हेल स्टॉर्म बोला गया है, ठीक है, hail stone. But such a type of rain does not last long, लेकिन ये एक अच्छी बात हो गई कि ये टाइप का जो रैन है ना वो ज़्यादा टाइम तक रहता नहीं है, ठीक है। हम देखते हैं ना कि बिजली वाला जो ये बारिश है वो ज़्यादा नहीं होता है ना, आप देखते होंगे। चलिए भाई आगे बढ़े, अभी इसी के बारे में ये जो क्यूम्यूलोनिम्बस है इसी के बारे में अभी हम और समझना है। देखिएगा the largest of this clouds bring rainfall accompanying with lightning, यानी जो अ, सबसे बड़ा वाला इसका पार्ट होता है उसकी वजह से जानेंगे आप लोग, इसकी वजह से काफी ज्यादा बारिश होती है और फिर लाइटनिंग यानी कि बिजली भी कड़कती है। The top portion of this clouds has an anvil like shape, यानी कि जो टॉप पोर्शन होता है ना इस टाइप के क्लाउड्स का वो एनविल शेप का होता है। अब आप सोचेंगे एनविल शेप क्या है, देखो बच्चे यही है एनविल शेप। देखो इसका जो टॉप मोस्ट है यानी जो ऊपर वाला हिस्सा है कैसे ये एनविल जैसा है। एनविल मतलब क्या हुआ, जैसे आप लोगों को पता नहीं होगा पर मैं बता देती हूँ, जो, अ, लोहा बनाने की चीज होती है ना, जैसे लोहार लोग वो क्या करते हैं उनके पास ऐसा ही शेप का कुछ रहता है उस जिसको हम एनविल कहते हैं, ठीक है। और उसके ऊपर वो, अ, लोहा रख करके जो भी उनको धार वगैरह देना रहता है, कोई बनाना रहता है औजार तो बनाते हैं, ठीक है, तो उसको एनविल कहा जाता है, समझ में आया। तो इसका शेप ऐसा होता है, ठीक है। And these clouds, the clouds have a positive charge at the upper end and negative charge at the lower end, यानी कि जो इसका अपर वाला हिस्सा है ना, देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका जो अपर पार्ट है यहाँ पे देखो पॉजिटिव चेंज चार्ज होता है और जो लोअर वाला हिस्सा है इधर देखो यहाँ पे निगेटिव, मैं आपको बताऊँ अगर यहाँ पे अपर वाले हिस्से में पॉजिटिव चार्ज होता है, लोअर वाले हिस्से में देखो निगेटिव चार्ज होता है, समझ में आ रहा है। और फिर जो हमारा अर्थ है, ठीक है, यहाँ पर तो पॉजिटिव चार्ज होता है। अब इसी के कारण तो पूरा यहाँ पे इलेक्ट्रिक जो है, इलेक्ट्रिक चार्ज जनरेट होता है और बाहर, अ, ये, ये कड़कने लगती है बिजली और ऐसा लगता है कि जमीन पे आके गिरेगी, और कभी-कभी बिजली गिर भी जाती है कहीं जगह, है ना, इसके कारण काफी भारी नुकसान हो जाता है, आप सभी लोगों को पता होगा, ठीक है। तो दीज हैव, ये तो मैंने आपको बता दिया। एंड द लैंड है, the land below them always has negative charge, मतलब जो लैंड होता है बिलो देम वहाँ पे क्या होता है, हमेशा निगेटिव चार्ज होता है। अच्छा इसके बिलो में, अच्छा इसके बिलो में हमेशा निगेटिव चार्ज होता है। फिर उसके बाद क्या दिया है देखिएगा, due to difference in charges electric charges are form and lightning occurs, lighting up sky for moment. Okay, the air around the lightning rise up because of the heat and this leads to a large thunder sound, thundering sound. यानी क्या होता है कि the air around the lightning rises up, ठीक है, और फिर उसके बाद ये क्या होता है, because of the heat, ठीक है, हीट की वजह से वो क्या होता है, राइजेस अप, यानी, अ, राइज होने लगता है। एंड दिस लीड्स टू क्या होता है, इसकी वजह से बहुत ज्यादा और भी तूफान आता है, समझ में आया, थंडरिंग साउंड यानी कि और भी गड़गड़ाहट होने लगती है, समझ में आया। तो इसी के कारण होता है, ये बादल के द्वारा ही ऐसा होता है, ये पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज जो हमें देखने के लिए मिल रहा है ना, तो इसके कारण ऐसा होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ ले, ये थोड़ा मैं पढ़ लूँ एक बार, फिर उसके बाद यहाँ पे इस वीडियो को खत्म करेंगे। As compare to other clouds, यानी अदर क्लाउड से अगर आप इसको कंपेयर करोगे, जो रेन ड्रॉप्स है ना, देखो rain drops of this clouds are larger because they move up and down a lot of times and accumulate more and more water. यानी क्या होता है स्टूडेंट समझिएगा, देखो इसके जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, जो ड्रॉप्स होते हैं वो काफी ज्यादा बड़े होते हैं। क्यों बड़े होते हैं? क्योंकि वो अप एंड डाउन बार बार कर रहे हैं, है ना, बिजली कड़क रही है, इलेक्ट्रिक चार्ज प्रोड्यूस हुआ है, इसके कारण इधर उधर से ये हो रहे हैं, तो इसके कारण क्या होता है, ये धीरे धीरे करके बड़े हो जाते हैं, एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं, ज्यादा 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 पानी ये इकट्ठा कर लेते हैं और वो एक ड्रॉप बन जाता है। और जब वो ड्रॉप ना ज्यादा बड़ा हो जाता है, जब धीरे धीरे करके बड़ा हो जाता है, तो फिर वो आप सोचो ना <clears throat> क्या है मेरे पास, ये क्या है, ये मेरा रुमाल है, ठीक है। अब मैंने इसके अंदर पानी डालना शुरू किया, मान लो मैंने एक पतले से धागे से इसको, आ, इसमें तो पानी रुकेगा ही नहीं, मान लो ये थैली है मेरे पास, क्या है ये पॉलीथीन है, ठीक है। अब मैंने पानी इसके अंदर डालना शुरू किया और मैंने ना एक, एक धागे से इसको बांधा हुआ है, देखो एक धागा मैंने लगा दिया, अब यहाँ पे ये पॉलीथीन है, इसके अंदर मैं पानी भरी जा रही हूँ, लो भैया पानी भर दिया, इतना पानी भरा, फिर यहाँ तक पानी भरा और भरा और भरा, जब मैं बहुत ज़्यादा पानी भर दूँगी तो ये अपने आप ही टूट के नीचे गिर जाएगा, क्योंकि ये धागे की ज़्यादा शक्ति नहीं है। जो धागा आता है ना रील का, मैंने वो वाला धागा यहाँ पे डाला हुआ है, मतलब ये धागे से बांधा हुआ है, तो क्या होगा, ये नीचे की तरफ गिर जाएगा। तो सेम चीज तो वो भी है ना कि जो वाटर की, अ, ये जब बड़ी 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 वो होते जाएँगी तो वो तैर नहीं पाती है, वो रोक नहीं पाएगा उसको, और फिर ये नीचे की तरफ गिर जाते हैं, समझ में आया, और इसकी वजह से बारिश होने लगती है। देखो यहाँ पे वही है कि in the clouds because of their weight they fall in the form of rain, और फिर ये बारिश के रूप में नीचे गिर जाते हैं। और समटाइम्स कभी-कभी the air in this clouds is very cold, ठीक है, एयर क्या होता है, काफी ठंडा होता है। As a result कि ये जो आपके ड्रॉप है वो फ्रीज हो जाते हैं, जम जाते हैं और फिर वो पत्थर के रूप में, वही जो मैंने आपको बताया, ऐसे ऐसे बर्फ के टुकड़े के रूप में नीचे गिरने लगते हैं, है ना। पहले जब मैं छोटी थी, ये देखो गिर गया, ठीक है। जब मैं छोटी थी ना तो कहते थे अरे बाप रे बहुत बारिश आ रही है, पत्थर भी गिर रहे हैं, पत्थर भी गिर रहे हैं, है ना, ऐसा कहा करते थे। जब मैं पत्थर सुनती थी ना तो मैं यही सोचती थी, ऐसा लगता है कि बादल से, आसमान से भगवान जी पत्थर गिरा रहे हैं, ठीक है। कहते थे कि पत्थर गिरा तो घाव लग जाएगा, चोट लग जाएगी, ऐसे कहा करते थे। तो मैं सच्ची में सोचती थी कि पत्थर गिरना मतलब सही का पत्थर गिरता है। लेकिन जब एक्चुअली में जब बारिश हुई और वो बर्फ के टुकड़े गिर रहे थे ना, तब मेरी नानी बोली कि ये देख ये पत्थर गिर रहा है, भागो भागो तुम लोग अंदर भागो। मैंने बोला अच्छा ये है पत्थर, ओहो। तो हम लोग उसको उठा उठा के खाया भी करते थे, ठीक है। चलिए तो ये हो गया और यहाँ पे हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। आप देख सकते हो ये चैप्टर यहाँ पर होता है फिनिश। क्लाउड्स भी हमने पढ़ लिया, humidity भी पढ़ ली है। अब आपको एक और चीज़ बताऊं, do you know, इसको आप समझिएगा, ठीक है। इसे आप खुद से भी पढ़ सकते हो, आओ मैं आपको पढ़ा देती हूँ। जैसे हम कई जगह सुनते हैं ना, मैं आपको ऐसे एक्सप्लेन कर देती हूँ, सुनो। हम कई जगह सुनते हैं ना कि बादल फट गया है ना, आप न्यूज़ में सुनते होंगे बादल फट, बादल फटने से 25 लोगों की मौत हो गई है, इतने लोग घायल हुए हैं, ये टूट गया वो टूट गया। लेकिन ये बादल फटना होता क्या है, है ना। कभी आपने सोचा होगा कि सही में बादल फट जाता है और वहाँ से कुछ मतलब कुछ हो जाता है क्या? वैसा कुछ नहीं होता। मैं आपको बताती हूँ कि बादल कैसे फटते हैं। देखिए कि cloud burst is a type of precipitation, यानी सबसे पहली बात तो बादल फटना मतलब एक्चुअल में कुछ फटता नहीं है, ठीक है। क्या होता है कि ये ना एक टाइप का रैन होता है। जैसे दूसरी बारिश होती है तो जब सामान्य बारिश होती है हमारा कुछ नुकसान नहीं होता, आराम से झिम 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 बारिश होते रहता है। लेकिन जब क्लाउड बर्स्ट होता है यानी कि जब बादल फटता है ना तो बहुत ज़्यादा पानी एक ही बार में गिरने लगता है और उसकी वजह से नुकसान हो जाता है, ठीक है, समझ रहे हो। तो वैसा होता है कि रैन ड्रॉप जो है coming coming towards the earth are stop in the clouds itself because of strong vertical winds. यानी होता क्या है, जैसे देखो अब जो वर्टिकल विंड्स है वो ऊपर की तरफ जाते जा रही है, जाते जा रही है। देखो ये ऊपर की तरफ जो हवाएं हैं वो बह रही हैं। अब इसकी वजह से जो पानी समझो नीचे की तरफ आने वाला था वो क्या होता है, वो वहीं पे बादलों में इकट्ठा होने लगता है, समझ में आ रहा है। देखो यहाँ पे वही दिया है कि जो नीचे की तरफ आ रही आ रही होती है वो वहीं पे बादलों में ही क्या होती है, स्टॉप हो जाती है, वहीं पे रुक जाती है। क्यों? स्ट्रॉन्ग वर्टिकल विंड्स की वजह से, क्योंकि हवा ऊपर की तरफ ऊपर की तरफ जा रही है, इसकी वजह से वो रुक जाती है, ठीक है। और फिर उसके बाद this drop change into hail. अब ये जो ड्रॉप्स है ना, ठीक है, वो हेल में परिवर्तित हो जाती है, यानी कि पत्थर जैसे बन जाती है, राइट, वही बर्फ के टुकड़े जैसा। एंड उसके बाद क्या होता है कि जो क्लाउड्स है प्यारे बच्चों वो भारी हो जाते हैं, बादल भारी हो जाते हैं। And the vertical winds are unable to bear this weight. और फिर जो ये वर्टिकल हवा जा रही थी ऊपर ऊपर जा रही थी, ऊपर जा रही थी, वो उसको सह नहीं पाती। और जब वो हवा सह नहीं पाती है तब क्या होता है, तो जब वो लार्ज साइज में पूरे हो जाते हैं, है ना, this leads to heavy rainfall with large size hail. और फिर उसकी वजह से, क्योंकि अब उसको वो सह नहीं पा रहे हैं, अब जितना उन्होंने, जितना वो रोक करके रख सकते थे उतना उन्होंने रोक करके रखा, पानी को वहां पे इकट्ठा किया, लेकिन धीरे धीरे करके वो और भारी होते गया, भारी होते गया। और फिर उसके बाद क्या होगा, जब ये और मतलब जब ये सह नहीं पाएंगे तो फिर एकदम से क्या होता है, बादल फट जाता है, यानी कि वो जो पूरा पानी है वो एक साथ नीचे गिरता है एंड हेल स्टॉर्म के साथ, कहाँ गया, कहाँ गया, ये देखो लार्ज हेल, यानी कि जो पत्थर है वो भी गिरेंगे और बहुत ज्यादा पानी अचानक से एक ही धार बना के गिरने लगेगी। And this is called the cloud burst. समझ में आया? तो ये होता है आपका क्लाउड बर्स्ट। और ये जनरली कहाँ पे मिलता है, जो आपके हिमालयन वाले रेंजेस होते हैं ना, जो पहाड़ी वाले क्षेत्र, वहां पे हमें ये देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो क्लाउड बर्स्ट समझ में आया? तो अब अब कोई बोले ना बादल फटना, ये मत समझना कि बादल फटा है, नहीं, क्या हुआ है, क्लाउड बर्स्ट यानी क्या हुआ कि ये ना एक टाइप का रेन होता है जो काफी हैवी होता है और इसकी वजह से कई सारा नुकसान भी होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपका ये चैप्टर होता है फिनिश्ड। तो आप देख लो क्वेश्चन आंसर तो कहाँ पे मिलेगा, मैंने आप सभी लोगों को बताया ही है कि प्लेलिस्ट में जाकर के देख लेना, मिल जाएगा स्टूडेंट। और आपको ये वीडियो कैसा लगा चलो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। और लास्ट में जाते जाते शायद से कंडेंसेशन आपको अब पक्का दिख जाए, पीछे नहीं दिखा होगा तो अब देख लो पक्का दिख रहा है कंडेंसेशन, दिख रहा है, देखो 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 यहाँ पे पानी, देखो पानी नीचे भी गिर रहा है, टपक रहा है पानी, टप टप, देखो ये हो गया कंडेंसेशन, ठीक है। अब ये बर्फ का टुकड़ा जम चुका है, अब मैं इसको फेंकने वाली हूँ, ठीक। चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। सब लोग अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।